हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो आज हम देखने वाले हैं latest educational update regarding to Maharashtra board exam 2023। तो चलिए देखते हैं कि क्या है अपडेट। तो देखो यहाँ पर सामना इस न्यूज़पेपर में एक आर्टिकल है, दहावी बारहवीं परीक्षा पासिंग सोपे स्कोरिंग ला ही अड़चन नाही, यानी कि 10th and 12th का जो एग्जाम है उसमें पासिंग मार्क्स निकालना बहुत इजी हो जाएगा और अगर आपने थोड़ा पढ़ा होगा तो स्कोर करना भी हार्ड नहीं होगा। कैसे देखते हैं तो देखो यहाँ पर ना एक जो हमारे बोर्ड के अध्यक्ष हैं शरद गोसावी जी, उनसे इंटरव्यू लिया गया था। तो उन्होंने क्या कहा है देखो, तो कोरोना के बाद पहली बार एग्जाम 100% सिलेबस के साथ हो रही है। 2022 में आपका 75% सिलेबस के साथ हुआ था, बट इस बार 100% सिलेबस बिना होम सेंटर के और बिना ज़्यादा हावर्स के एग्ज़ाम हो रहा है। तो बच्चों को लग रहा है कि इस बार एग्ज़ाम हार्ड होगा, कैसे हम तैयारी करेंगे 100% के साथ। तो उसी मुद्दे को ध्यान में रखते हुए शरद गोसावी जी ने कुछ बातें कही है। तो सबसे पहले उन्होंने कहा है कि बच्चों को राइटिंग की प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि इस बार आपको ना ज़्यादा टाइम मिलने वाला है और सिलेबस भी ज़्यादा रहेगा, तो आपको राइटिंग का प्रैक्टिस अच्छे से करना है। एंड यहाँ पर देखो उन्होंने क्या कहा है कि अगर आपने प्रीलियम, आपका जो स्कूल का कॉलेज का प्रीलियम एग्जाम होता है ना, अगर आपका वो अच्छे से गया ना तो समझ लो बोर्ड भी आपका बहुत अच्छे से जाएगा। यहाँ पर देखो क्या कहा है, तो देखो उन्होंने कहा है कि जो बोर्ड का एग्जाम होता है वो कॉलेज लेवल पर लिए जाने वाले प्रीलियम एग्जाम से इजी ही होता है। तो इसका मतलब क्या है, अगर आपने प्रीलियम एग्जाम अच्छे से दिया, आपने प्रीलियम एग्जाम के लिए पढ़ाई अच्छे से कर ली ना, तो मतलब समझ लो बोर्ड का तैयारी आपका हो गया। और यहाँ पर यह भी कहा गया है कि जो स्कूल लेवल पर कॉलेज लेवल पर प्रैक्टिकल एग्जाम्स के बाद ओरल एग्जाम और इंटरनल मार्क्स मिलते हैं वो इजीली आपको मिलने वाले हैं। इजीली मतलब आपको थोड़ा सा मेहनत करना होगा, यानी कि अगर आपका अटेंडेंस बहुत अच्छा होगा, साइंस में हो तो अगर आपका अटेंडेंस छोड़ो थ्योरी का, प्रैक्टिकल का अटेंडेंस अच्छा होगा, आपने जो भी असाइनमेंट है, प्रोजेक्ट वर्क है वो टाइम पे सबमिट किया होगा, तो आपको इंटरनल मार्क्स बहुत अच्छे मिलने वाले हैं। ठीक है, तो इंटरनल का आपको टेंशन नहीं लेना, इंटरनल आपको अच्छे से मिल जाएगा। बस थ्योरी जो है वो आप प्रीलियम के लिए अच्छे से पढ़ लो तो समझ लो आपका बोर्ड का तैयारी भी हो जाएगा। तो यही यहाँ पर इस आर्टिकल में कहा गया है शरद गोसावी जी की तरफ से। बच्चे इस बात का टेंशन ले रहे हैं कि 100% सिलेबस के साथ कैसे हम एग्जाम देंगे, बट उन्हें ये भी सोचना चाहिए कि जो एग्जाम होने वाला है वो उतना हार्ड नहीं होगा, बस आपको तैयारी करनी है और थोड़ी प्रैक्टिस करनी है। तो एग्जाम का टेंशन मत लो, आपका एग्जाम ईजी होने वाला है। जो पासिंग मार्क्स है वो निकालना तो बहुत ईजी हो जाएगा। तो अगर आपने अभी तक थोड़ा मतलब पढ़ाई वगैरह नहीं किया है, आप पढ़ नहीं पाए हो अच्छे से और दिमाग में कुछ टेंशन है कि मैं पास होऊंगा या फिर नहीं, तो उस टेंशन को आप हटा दो यानी कि पास तो आप हो जाने वाले हो। अपने माइंड में बना के चलो कि भाई मैं पास तो हो जाऊंगा, मुझे पासिंग के ऊपर जितने बोनस मार्क्स मिल सकते हैं वो लाने हैं। तो पास होने का टेंशन मत लो, पास हो जाने वाले हो आप, बस आपको थोड़ा मेहनत करना है। तो यही था न्यूज़। आगे उन्होंने बताया कि जो new education policy है हम उस पर काम कर रहे हैं, स्टेप वाइज हम उसमें लागू करने वाले हैं, महाराष्ट्र में जल्द ही लागू होगा। तो जो आपका 2023 वाले बच्चे हैं जो 2023 में बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं, तो उनके बाद यानी कि जो 2024 में बोर्ड एग्जाम देंगे उनके लिए new education policy लागू होगा। और देखते हैं कि क्या-क्या चेंजेस होते हैं बोर्ड एग्जाम के पैटर्न में अगले साल यानी कि 2024 के लिए देखेंगे और यहाँ पर अपडेट आपको मिलती रहेंगी। तो thank you guys video पूरा देखने के लिए। आप हमारे चैनल पर विजिट कर सकते हो लेटेस्ट वीडियोस के लिए, यूजफुल वीडियोस के लिए, ग्रामर के, हिंदी के वीडियोस के लिए आप एक बार विजिट जरूर कीजिएगा। और मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो अपने डाउट पूछने के लिए, सवाल पूछने के लिए। मिलते हैं यानी किसी वीडियो में। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you guys.